तो यहाँ पे एक अनदर रोम का अपडेट आ चुका है जो कि लास्ट टाइम आपके काफ़ी ज़्यादा फेवरेट बनने में इसने पूरी जी जान लगाई है, और वो है हमारा Infinity x. और इसका एक अनदर अपडेट है जो कि मैं यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर स्मूथनेस यार रियली में काफ़ी कूल रहता है और फीचर्स वगैरह तो आपने लास्ट टाइम देखा ही था, बट एक लुक मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। बाकी यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट होगा इसका परफॉर्मेंस, क्या क्या चेंज लोग है और इसे यूज करना चाहिए नहीं, सारी जानकारी यहाँ पे आपको मिलेगी। बस ज़रूरत है लास्ट तक वॉच करने की, और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, और वीडियो के एंड में इसे इंस्टॉल कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा, तो देख के गाइड समझ के इंस्टॉल कर लेना। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, प्लीज़ लाइक किया करो यार, आप लोग लाइक और शेयर नहीं करते हो तो दुख होता है। यहाँ पे चैनलों के हिसाब से जो ये सर्च बार है गूगल का, इसके साइज को थोड़ा सा रिड्यूस किया गया है ताकि पिक्सल लॉन्चर में जो आता है ना सेम उससे मैच कर सके और वैसा फील दे सके, जो कि अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पे आपको सिस्टम डिफॉल्ट डिफरेंट लॉन्चर देखने को मिलता है जहाँ पे बहुत सारे कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो जूमिंग वगैरह का है, सिंगल पेज का, स्टेटस बार वगैरह का है, आइकन का है, एक्सटेंडेड स्टाइल वगैरह, now playing, themed icon वगैरह के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। अनदर यहाँ पे ऐप डोर के अंदर भी मिलता है थीम्ड आइकन इनेबल करने का, ऑटो कीबोर्ड वगैरह का, बैकग्राउंड ओपासिटी वगैरह है, मिसलेनियस में हाइड ऐप और रीस्टार्ट लॉन्चर, रिसेंट के अंदर पावर मेनू, स्क्रॉल वाइब्रेट और बाकी यहाँ पे अदर ऑप्शन मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे जो कर सकते हो और ये हमारे काम भी करते हैं, तो इसमें कोई भी दिक्कत है जो नहीं आता और काफ़ी सही तरीके से काम भी आपको जो करता हुआ दिख जाता है। अनदर यहाँ पे वही हाइपर या लाइका कह लो, वो कैमरा आपको यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मिल जाता है जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। वीडियो रिकॉर्डिंग की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो वीडियो रिकॉर्डिंग आपको 4K तक मिलता है और यहाँ पे 60 इनेबल नहीं मिलता, जैसा कि ऑफिशियल आपको हाइपर OS में देखने को मिलता है। यहाँ पर डिफरेंट डायलर दिया गया है जिससे आप कॉल रिकॉर्ड वगैरह कर पाओगे और यहाँ पे इसके एनिमेशन वगैरह थोड़े अच्छे लगे हैं बाकी अदर डायलर के कंपैरिजन में। और BCR भी है, बट मैं कहूँगा दोनों में से किसी एक का यूज करना, अदरवाइज कॉल रिकॉर्डिंग में लफड़ा हो जाएगा। दोनों रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे और पता चला कि और कहीं से भी रिकॉर्डिंग नहीं हुआ, तो ये चीज़ ध्यान में रखना। डॉल्बी दिया गया और ऑडियो क्वालिटी भी थोड़ी सी इंप्रूव करी गई है जो कि अच्छी बात है। मैं आपको यहाँ पे ऑडियो सुना ही देता हूँ, बाकी आगे चीज़ें बाद में देखेंगे। तो I hope कि आपको थोड़ा बहुत आइडिया लगा होगा। बाकी हम वापस चलते हैं बाकी अदर चीज़ों के ऊपर, जैसे कि यहाँ पे अबाउट फ़ोन में आपको देखने को मिल जाता है वनीला आइसक्रीम एंड्रॉयड 15, और यहाँ पे मैं इसका जो GF वाला वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, वनीला मैं आपको रिकमेंडेड नहीं करूँगा। जहाँ पे 2.7 ऑफिशियल अपडेट आपको देखने को मिलता है, 5 अप्रैल का सिक्योरिटी पैच है। यहाँ पे कर्नल देख सकते हो, हमारे मेंटेनर का नेम, और स्पेशल thanks मैं कहूँगा हमारे मेंटेनर को जिन्होंने इतना अच्छा रोम हमें प्रोवाइड करा है।
सिस्टम के अंदर आपको ये जेस्चर्स के बेसिक से कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यूज कर सकते हो, सही तरीके से आपका वर्किंग रहता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। सिस्टम अपडेटर है जहाँ पे आपको सिस्टम डायग्नोसिस भी देखने को मिल जाता है और बाकी यहाँ पे फाइल ट्रांसफर वगैरह, जो कि स्टार्टिंग पे जैसे आपका फ़ोन ऑन होता है ना, उसी समय अगर आप कनेक्ट करते हो तो पॉपअप आ जाता है, विदाउट सेट किए हुए फाइल ट्रांसफर कर पाओगे। ये चीज़ मुझे अच्छा लगा। यहाँ पे आइकन थोड़ा सा चेंज देखने को मिल रहा है पहले वाले के कंपेरिजन में। अनदर बैटरी की बात करें तो बैटरी बैकअप भी अच्छा लगा है और यहाँ पे आपको इस बार पावर टूल देखने को मिल जाता है, जो कि आप यूज कर सकते हो और यहाँ से GPU को ऑप्टिमाइज कर सकते हो अपने बेसिक नीड के हिसाब से। बट अगर आपको एक्स्ट्रा नॉलेज है तभी यहाँ पे ऑप्टिमाइज करना, अदरवाइज जैसा है वैसे ही रखो तो बेटर रहेगा। यहाँ पे ये प्रोफाइल दिया गया, अगर आप इसका यूज करते हो तो वो आपका डिसेबल होगा, वो यूज करोगे तो ये मत यूज करना। दोनों में से एक ही वन टाइम में काम करने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हो अभी यहाँ पे आ चुका balance, gaming, performance, battery saver और अननोन। तो यहाँ पे मैंने इसका यूज नहीं किया, मैंने डायरेक्ट यूज किया है इसका और ये रियली में काम करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो AnTuTu को मैंने बेंचमार्क पे सेट कर रखा है और नॉर्मल टेस्टिंग पे क्या रिजल्ट आया, इसके बाद इसके ऊपर रखने पे क्या रिजल्ट आया वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। और फ़ोन को बिल्कुल ही कूल डाउन कंडीशन में टेस्ट किया है, वहाँ पे क्या रिजल्ट आया वो भी आपको पता चलेगा, जिससे आपको पता चलने वाला है कि ख़राब कंडीशन जहाँ पे गर्मी वगैरह हो, हल्का फुल्का फैन वैन ना हो, वहाँ पे क्या रिजल्ट आता है और प्रोफाइल बूस्ट करने पे क्या आता है और कूल रखने पे क्या आता है, ये आइडिया आपको लग जाएगा। बाकी यहाँ पे चार्जिंग कंट्रोल तो आपको मिलता ही है, आइडियल भी यहाँ पे मिलता है, स्लीप मोड भी मिलता है, जो कि बैटरी सेविंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। ये तो आपको पता ही है, काफ़ी टाइम से देखने को हमें मिल रहा है। साउंड के प्रोफाइल पे आपको डॉल्बी और क्लियर स्पीकर वगैरह देखने को मिल जाते हैं और रिंगटोन वाइब्रेट के पैटर्न भी चेंज करने का ऑप्शन है। नोटिफिकेशन कूल डाउन का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता ही मिलता है, जो कि अभी फिलहाल के सभी रोम के अंदर कॉमन हो चुका है। यहाँ से आप कई सारे कस्टमाइजेशन कर सकते हो, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, जो कि अच्छी बात है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ऐसे बाकी तो रोम में भी आपने देखा ही होगा। ऑटो ब्राइटनेस काफ़ी सही काम करता है, कोई इशू नहीं आती। यहाँ पे डार्क मोड आपको मिल जाता है और प्योर पिंच ब्लैक वाला जो मोड होता है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो जैसा कि आपको रियलमी में दिखाई देता है ना, सेम उसी तरीके से UI है और ये मुझे पसंद आता है और मैं अक्सर मिडिल वाला ही यूज करता हूँ, जबकि बहुत सारे लोग यहाँ पे ब्लैक यूज करते हैं। यहाँ पे जब भी आप डार्क मोड और लाइट मोड चेंज करोगे तो थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है ताकि पूरा सिस्टम चेंज हो सके। तो ऐसे में आपको लगे कि भाई फ्रीज हो रहा है, अटक रहा है, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पर डर्टी ब्राइटनेस, ब्राइटनेस कंट्रोल दोनों दिए गए हैं। स्टार्ट डीम का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कलर के ऑप्शन, रिफ्रेश रेट वगैरह का, डबल टैप टू स्लीप का ऑप्शन, प्रीफेट रिंगिंग का, हाई टच बॉलिंग रेट है, सेचुरेशन है और HBM भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जो कि आप यूज कर सकते हो। अनदर आता है इसका ह्यूज कस्टमाइजेशन, जहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन के अलग अलग फॉर्मेट स्टाइल, जो कि मुझे पसंद आए हैं। जो भी आपको रखना है रख सकते हो, जो कि लास्ट टाइम मैंने आपको शो किया था। यहाँ पे कई सारे आपको फॉन्ट्स मिल जाते हैं। विजेट सपोर्ट है जो कि यहाँ पे वर्किंग है और मैं इसे लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यार ब्यूटीफुल लगता है और फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट हमारे वर्किंग रहते हैं। अनदर यहाँ पे डेप्थ Wallpaper वगैरह है, आपको यूज करना है तो कर सकते हो। यहाँ पे बाकी carrier level name, charging animations वगैरह और बाकी अदर ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि ऑथेंटिकेशन का, पॉकेट मोड वगैरह का।
और यहाँ पे आपको मोनेट वाला ऑप्शन मिल जाता है जो कि सभी एंड्रॉयड में आपको देखने को मिलता है। ये है इसका Wallpaper स्टाइल सेशन जो कि अलग से भी आप एक्टिवेट कर सकते हो। और यहाँ पे बूट एनिमेशन के वही सिमिलर ऑप्शन है जैसे कि लास्ट टाइम थे। तो इस बार डिफरेंट डिफरेंट आप है जो custom rom में देखोगे कि अलग अलग बूट एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, यानी रोम किसी और का और एनिमेशन किसी और का आप सेट कर सकते हो। अच्छी बात है। Wallpaper के अंदर यहाँ पे ब्लर का ऑप्शन मिलता है, बट जैसे आप इसे अप्लाई करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये काम नहीं करता, जो कि ये सेम प्रॉब्लम मैंने ईवो रोम के अंदर भी देखा था। लेकिन हाँ, सिस्टम UI को आप मैनुअली रिबूट कर लेते हो यहाँ पे किस तरीके से, तो भाई यहाँ पे एक्स्ट्रा सेटिंग आ गया, हाँ यहाँ से तो आपका जो ब्लर इफेक्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप ब्लर को एक्टिवेट कर पाओगे। आप देखो यहाँ पे ब्लर हो चुका है, तो इसी तरीके से सेम तरीके से आप उसे हटा सकते हो और ऐड कर सकते हो। बाकी यहाँ पे फॉन्ट्स वगैरह, आइकन पैक वगैरह कुछ इस तरीके से आपको चेंज करने का ऑप्शन मिलते हैं। और जब भी ये स्लाइड होता है ना, आपको हैप्टिक फील होता है, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। वॉल्यूम के अलग अलग यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं स्टाइल्स के, जो कि आप यहाँ पे बदल सकते हो, जैसा कि मैं यहाँ पे अभी यूज कर रहा हूँ। स्टेटस बार के अंदर इन करते हैं तो यहाँ पे आपको आइटम के ऑन एंड ऑफ करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। क्लॉक का है, यहाँ पे आपको चिप देखने को मिल जाता है बैकग्राउंड, जो कि क्लॉक के ऊपर अप्लाई होता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। अनदर ट्रैफिक नेटवर्क है, 5G inductor वगैरह है, रोमिंग इंडक्टर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, कलर आइकन वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाता है और पैडिंग कंट्रोल भी है। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है QS panel. और लास्ट टाइम कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई आपने जो स्टेटस बार के अंदर जो चेंज कर रखा है वो कहाँ से किया है, ये सारे लुक स्टाइल वगैरह। तो ये सारे कस्टमाइजेशन आपको यहीं पर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि डबल टोन का है, फुटर का है, कस्टमाइज का है, ट्रांसपेरेंट करने का ऑप्शन है, यहाँ पे कस्टम एक्शन लिमिट का ऑप्शन मिल जाता है, रीपर वगैरह है, हेडर इमेज और यहाँ पे उसका क्लॉक फॉर्मेट कैसा होना चाहिए वो सेट कर सकते हो। यहाँ पे इसके स्टाइल्स में क्या चेंजिंग आना चाहिए, यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शंस मिल जाते हैं, जो कि QS theme है जिसे आप चेंज करोगे तो इसके अंदर बदलाव आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से यहाँ कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। ऑटो ब्राइटनेस रखना है या नहीं, ब्राइटनेस स्लाइडर कैसा होना चाहिए, वो चीज़ें भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर पाओगे। परसेंटेज और ब्राइटनेस स्लाइडर के ऊपर हैप्टिक, वो सारी चीज़ें। अब देखो यहाँ पे एक स्लाइडर का बटन आ चुका है जिसे आप इस तरीके से पकड़ के स्लाइड कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेंगे। AOD customization है जो कि आप ऑलवेज ऑन अगर यूज करते हो तो यहाँ पे कस्टम कर सकते हो। बटन के अंदर आपको आंसर, वैकअप, यहाँ पे वॉल्यूम स्लाइडर पे हैप्टिक चाहिए नहीं, परसेंटेज चाहिए नहीं, वो सारी चीज़ें आप कर पाओगे। पावर मेनू पे आपको है जो लॉक स्क्रीन पे से एक्सेस करना है या नहीं, और बाकी क्या क्या सेटिंग आनी चाहिए पावर मेनू के साथ, वो आप ऑन कर सकते हो। अनदर नोटिफिकेशन के अंदर आपको मिल जाता है कॉम्पैक्ट का, ऑन गोइंग का और आईलैंड नोटिफिकेशन, कॉलिंग से रिलेटेड वाइब्रेट का फीचर्स, ये तो इसके डिफॉल्ट डायलर में भी आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन के अंदर एंड्रॉयड 15 वाला जो साइड बार है वो मिल जाता है। यहाँ पे सिस्टम नेव बार और सर्कल टू सर्च भी दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे क्लिक करके होल्ड करके यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो, यूज कर सकते हो, और ये हमारा काम करता है। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि मिसलेनियस है, जहाँ पे हाइड डेवलपर स्टेटस जो कि बहुत सारे लोगों के काम आने वाला है। यहाँ पे हाइड ऐप लिस्ट कर सकते हो, यहाँ पे स्मार्ट पिक्सल है और साथ साथ यहाँ पे स्पूफ के सेटिंग, और ये सारे काम करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको मिल जाता है ऐप का ऑप्शन है, गूगल ऐप्स के लिए है, FPS gaming के लिए है, यहाँ पे GSM का है, प्ले स्टोर से रिलेटेड है और फोटो स्टोरेज से रिलेटेड है। तो ये सारे आपके वर्किंग रहते हैं, तो इसका बेनिफिट आप उठा पाओगे। यहाँ पे आपको मिलता है हाइड कैप्चर स्टेटस, यहाँ पे ignore window secure flag, restriction के ऑप्शन आपको मिल जाता है, इनक्रिप्शन का या स्पूफिंग आपको प्रोवाइड करता है, और यहाँ पे वाइब्रेट के भी ऑप्शन मिलते हैं और अनलिमिटेड स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है। और यहाँ पे हमारे सारे टीम की डिटेल वगैरह आपको देखने को मिलता है। तो कस्टमाइजेशन काफ़ी ब्यूटीफुल है, कस्टमाइजेशन का जो लुक है वो भी काफ़ी डिफरेंट है कि अदर UI के कंपैरिजन में, जो कि मुझे अच्छा लगा। और जब भी आप कुछ डाउनलोड करोगे इस तरीके से आपको बार देखने को मिलता है स्टेटस बार में, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। और देखो यहाँ पे ब्लर इफेक्ट एक्टिवेट है, जो कि मैंने UI restart करके किया था। अब रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है इस रोम को डालने के बाद, तो उसके ऊपर एक हम यहाँ पे नज़र डाल लेते हैं। तो बाय डिफॉल्ट आपको यही Wallpaper देखने को मिल जाता है और इतने ही सिस्टम के ऐप मिलेंगे जहाँ पे प्ले स्टोर हमारा इंक्लूड है, बाकी आप नेट के हिसाब से बाकी चीज़ें डाल सकते हो। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 57 के बाद मॉर्निंग में आता है 54, जहाँ पे आप देखो 3% का बैटरी ड्रॉप है और 9 आवर्स 15 मिनट का स्टैंड बाई टाइमिंग, जो कि मैं कहूँ कि अच्छा है, ड्रेन में कोई खास बुरा स्कोर नहीं है, यानी नंबर नहीं है। यहाँ पे अगर CPU total की बात करें तो 3,89,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 3,07,000, 82 का परसेंटेज, जो कि काफ़ी अच्छा है। और नॉर्मल प्लेस पे मैंने फ़ोन को रखा था, ऐसा नहीं है कि भाई काफ़ी गर्मी वगैरह थी, तो ये सही लगा मुझे। वहीं पे अनटूटू स्कोर है, जब मैंने फ़ोन को भाई कूल किया काफ़ी ज़्यादा, उसका टेस्ट किया, जहाँ पे आप देख सकते हो टेम्परेचर 29 ही गया है, तो इस तरीके से था। बट हाँ, ये टेस्टिंग कब किया, जब मैंने रोम को फ्लैश किया था। और उसके बाद जब मैं नॉर्मल प्लेस पे, जब नॉर्मल इन्वायरमेंट रहता है, फैन वैन सब कुछ बंद है, जब मैं इसे चेक करता हूँ तो कुछ इस तरीके से स्कोर आता है और टेम्परेचर 41 जाता है। और यहाँ पे देखो 2% का ही बैटरी ड्रॉप गया है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन जैसे मैं इसका प्रोफाइल यूज करता हूँ, जो कि मैंने आपको बताया था ना, बूस्ट करने के बाद काफ़ी इंप्रूवमेंट आता है, तो उसके बाद यहाँ पे देखो टॉप नॉच का रिजल्ट यहाँ पे शो करता है, जहाँ पे हीटिंग 45 गया, हल्का सा हीटिंग में इंप्रूवमेंट आया है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और बैटरी भी यहाँ पे 50 गया है, लेकिन स्कोर काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो गया है। तो नॉर्मल टेस्टिंग पे परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन रहता है फ़ोन का, लेकिन जिसकी वजह से आपको बैकअप बेटर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो ड्रॉप कम हुआ है। और जब आपको गेमिंग करना है, कोई हैवी टास्क करना है, तो आप प्रोफाइल का यूज करके बूस्ट कर सकते हो, जिससे आपको जो बूस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा। और पता है आपको जब परफॉर्मेंस ज़्यादा निकालते हो तो बैटरी हल्का फुल्का कंज्यूम करता है, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो ये मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा है बैटरी के मामले में भी और परफॉर्मेंस के मामले में भी। और एक्स्ट्रा आपको GPU optimiser भी मिलता है, जो कि पावर टूल है, उससे आप और भी ज़्यादा कस्टमाइज कर सकते हो अपने परफॉर्मेंस वगैरह को। साथ साथ यहाँ पे जो हमारा गीकबेंच है ये काफ़ी अच्छा खासा है, लेकिन हाँ वहीं पे फ़ोन वार्म होगा तो ये आपको ड्रॉप होता हुआ नज़र आ जाएगा। कैमरा वगैरह हमारा काम करता है, डिवाइस आपका सर्टिफाइड रहता है, बैंकिंग ऐप यूज कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आता। फोटो स्टोरेज आपका अनलॉक रहेगा तो टेंशन not. और गेमिंग का भी सेटिंग अनलॉक मिलता है, क्योंकि ये सेटिंग आपको दिया हुआ गया है, जिससे आप बेनिफिट ले पाओगे, तो इससे रिलेटेड भी आप टेंशन मत लेना। रही बात चेंज लॉक क्या क्या देखने को मिल जाता है, तो देख सकते हो यहाँ पे जो कस्टम UI को थोड़ा सा कस्टमाइज़ किया गया है सर्च बार गूगल का। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो लॉन्चर के अंदर कुछ चीज़ें इंप्रूव की गई है, डॉक वगैरह इंप्रूव किया गया है, पिक्सल लॉन्चर से मैच करने के लिए होम स्क्रीन का सर्च बार को थोड़ा सा मॉडिफाइड करा गया है, ट्रांसपेरेंट वगैरह ऐड किया गया है। यहाँ पे ऑडियो परमिशन वगैरह USB का है यहाँ पे, और बाकी अदर चीज़ें इंप्रूव की गई है। और ये हमारा सोर्स चेंज लॉक है, जो कि हर एक Infinity के अपडेट के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि अप्रैल सिक्योरिटी पैच के साथ आएगा 2.7 वाले में। और ये हमारा डिवाइस चेंज लॉग, जो कि आप वीडियो को रोक के रीड कर सकते हो क्या क्या चेंज वगैरह यहाँ पे किया गया है।
और गेम बार जो है वो 4.0 जो कि आजकल सभी में ऐड होने लग गया है वो आपको देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे अदर ऑप्शंस भी आपको देखने को मिलते हैं। तो इंटरनल काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे बदली गई है जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट फील होगा जब आप इसे यूज करोगे। और रियली में रोम काफ़ी ज़्यादा स्मूथ काम करता है और आपको दिक्कत नहीं देता। रही बात डालना कैसे है, तो आप इसे ADB side load के मेथड से डाल लोगे तो बेटर रहेगा, अदरवाइज आप इसे ऑरेंज फॉक्स से भी फ्लैश कर सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाना। स्टेप बता रहा हूँ उसे ध्यान देना है और फॉलो करना है। पावर ऑफ करने के बाद power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फ़ोन है जो फास्ट बूट पे ऑन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आ चुका। अब आपको अपने फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करना है। अगर आपके पास पीसी नहीं है, आपके पास सिर्फ फ़ोन ही है, आप फ़ोन मेथड फॉलो करना चाहते हो तो मेरा फ़ोन वाला प्लेलिस्ट चेक कर लेना, जहाँ पे मैंने प्लेलिस्ट का नाम रख रखा है विदाउट पीसी फ्लैशिंग गाइड, तो उसे देख लेना, उसमें वीडियो मिल जाएगा विदाउट पीसी के फ्लैश करने का मेथड। उसे देख के सेम मेथड जो मैं बता रहा हूँ ना वो आप अपने फ़ोन पे भी फॉलो कर पाओगे। अब जो भी इंपॉर्टेंट फाइल आपको बताई गई है वो सभी डाउनलोड करके अपने पीसी पे रख लेना है, या फिर आप फ़ोन से कर रहे हो तो फ़ोन में रख लेना है। और एक प्लेटफॉर्म टूल की जरूरत पड़ेगी पीसी पे, जिसे आपको डाउनलोड करके अनजिप करना है और इसी के अंदर सारी फाइलों को मूव कर लेना है जो भी रिक्वायर्ड फाइलें हैं। तो मैंने यहाँ पे मूव कर लिए कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी जो कि आपको बता सकूँ। अब यहाँ पे प्लेटफॉर्म टूल के अंदर टाइप करना है CMD। यहाँ पे टाइप करती है विंडो आपका ओपन हो जाएगा, जिस पे आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपका डिवाइस कनेक्टेड है नहीं, तो उसका कमांड टाइप करना है वो डिवाइसेज इंटर। जैसे करोगे यहाँ पे कोड नजर आ जाएगा, यानी कनेक्टेड है नहीं है तो आपको ड्राइवर अपडेट करने की जरूरत है। अब जरूरत है रिकवरी फ्लैश करने की। हमेशा सपोर्टेड रिकवरी ही यूज करना, अगर सेम रोम है तो उसी का रिकवरी ले लेना, नहीं मिल रहा है तो किसी और रोम का भी रिकवरी आप यूज कर सकते हो, बस हाँ काम करने से मतलब होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप किया कमांड डालने के बाद और इंटर पे क्लिक। यहाँ पे फ्लैश हो गया, कोई भी एरर नहीं आया। एरर आया तो आपको क्रॉस चेक करना चाहिए, मे बी रिकवरी का प्रॉब्लम है या फिर ड्राइवर का या फिर केबल का। अब यहाँ पे फ्लैश हो जाने के बाद नेक्स्ट कमांड डालेंगे फास्टबूट रिबूट रिकवरी और इंटर पे क्लिक करेंगे, जिससे आपका फोन स्विच करेगा रिकवरी के मोड में। हमारा रिकवरी आ चुका, आपका डिफरेंट रोम रहेगा तो उसी के नाम से इसी लुक में डिफरेंट नाम का रिकवरी आपको नजर आएगा, लेकिन यूजर इंटरफेस काफी हद तक ऐसा ही होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना होता है कि यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट करना है। अगर आपका टच काम करे तो टच का यूज करते हुए आप फैक्ट्री रीसेट कर लेना, otherwise volume up and down और ओके बटन यानी पावर बटन का यूज करते हुए आप यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। हो जाने के बाद इंस्टॉल अपडेट पे आना है, ADB side load पे आना है। यहाँ पे इस तरीके से लिखा हो जाएगा ADB side load. ये सेम चीज़ आपको PC पे टाइप करना है। टाइप कर दिया। अब जो भी रोम आप फ्लैश कर रहे हो, जो भी सपोर्टेड है, उसे आपको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है। अगर आपको रिक्वायर्ड किया गया है FW flash करने के लिए तो सेम ये कमांड डालने के बाद आप है जो FW को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना। जो भी फाइलें हैं सबसे पहले डाल लेना, उसके बाद रोम को डालना। तो मैंने रोम डाल दिया क्योंकि FW यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। इंटर पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा जो कि 5-10 मिनट का टाइम लेगा। अगर यहाँ पे एरर आता है तो केबल को डिस्कनेक्ट करना, फ़ोन को फिर से रिबूट कर लेना और फिर से ट्राई करना, आपका फ्लैशिंग शुरू हो जाएगा। कंप्लीट फ्लैश हो जाने के बाद लास्ट में इस तरीके से एक ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है यस नो का, तो आपको यहाँ पे यस करना है, जिससे आपका रिकवरी का रिबूट होके है जो फिर से ऑन होगा। अगर आप किसी डिफरेंट रोम का रिकवरी यूज कर रहे हो तो यहाँ पे रिबूट के टाइम पे आपका रिकवरी चेंज हो सकता है, तो don't worry, tension मत लेना, चेंज हो रहा है तो होने देना है।
और मे बी कुछ ऐसे रोम रहते हैं, जैसे कि रिसेंटली मैंने यप रोम फ्लैश किया था, उसमें इसी टाइप का रिकवरी है, लेकिन वो बहुत छोटा छोटा लिखा हुआ रहता है, उसमें कई सारे ऑप्शन आते हैं, बट प्रोसेस सेम ही रहेगा साइड लोड वाला, जो कि ADB side load है। तो बस सेम फॉलो करते रहना। अब यहाँ पे मैंने ये फ्लैश कर लिया, इसमें ना ही मुझे निक गैप डालने की ज़रूरत है, ना ही एफ डाउनलोड डालने की ज़रूरत है, तो मैं एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं डालूंगा। लेकिन आपको डालना है, एक्स्ट्रा चीज़ें रिक्वायर्ड की गई है, तो क्या करना है, सिंपल से फिर से यहाँ पे इंस्टॉल ADB पे आना है और कमांड आपको टाइप करना है PC पे, जो कि होगा आपका ADB side load space. अब जो जो फाइलें रिक्वायर्ड रहेगी, जैसे कि आपको यहाँ पे निक गैप्स रिक्वायर्ड है उसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे, या फिर कोई रूट करने की जरूरत है तो उसकी फाइलें आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। कमांड ये सेम रहेगा, बस आपको वन बाई वन करके जो भी एक्स्ट्रा फाइलें हैं उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और फ्लैश करते जाना है वन बाई वन, जैसे कि अभी मैंने रोम को फ्लैश किया है। सब कुछ फाइनल हो जाने के बाद, कंप्लीट हो जाने के बाद आपको बैक है और एक बार फैक्ट्री रीसेट कर लेना है सेम इसी तरीके से, और यहाँ पे है जो आपको रिबूट कर लेना है सिस्टम। कुछ ही देर में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा और आप यूज कर पाओगे ईजिली। तो ये गाइड मैंने इसलिए बनाया है ताकि हर एक इस टाइप के रोम के फ्लैशिंग गाइड में मैं ऐड कर सकूँ, क्योंकि आप लोग कहते हो कि लास्ट में फ्लैशिंग गाइड बता दिया करो, तो इसलिए मैं यहाँ पे ये शूट कर रहा हूँ ताकि हर एक वीडियो में ऐड कर सकूँ, आपको सेपरेट वीडियो जाके वॉच ना करना पड़े। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। कोई काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट वाला फ्लैशिंग गाइड रहेगा तो वो तो मैं आपको अलग से दे ही दूंगा, लेकिन सिमिलर टाइप का रहेगा तो सभी के अंदर मैं यही है जो वीडियो ऐड करने वाला हूँ। इसलिए आपको फाइल पे फोकस नहीं करना है, आपको प्रोसेस के ऊपर फोकस करना है, जो कि मैंने यहाँ आपको बताया है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.